हेलो स्टुएंट्स आज हम बात करें के क्लास सेवंथ के चाप्टर नंबर टू डाट इस नूट्रिशन इन अनिमंस में जो आपका टॉपिक है डाजेशन इन हुमन्स उसमें देखिए जो पहला स्टेप है डाट इस कि इंजेक्शन ऑफ फूड है ना जब हम फूड इंजेक टरो तो जो आपका फस्ट यहां पर आपका पार्ट यह ओर यहां पर आप के डाजिशन प्रॉसेस में इवाल्ड होता है और माॉट अन्ड बॉकल काविटी है नव जिसके बारे में हमने जो आपकी फिस्ट वीडियो है इस चैप्टर की महाँ पर भी हमने डिस्कस किया था तो आपका mouth and the buccal cavity, तो आपके mouth और buccal cavity में क्या क्या था, आपके tit आते हैं and आपकी tongue, तो यहाँ पर जो आपके digestion का process है, सलाइवा जो है यहाँ पर जो आपके carbohydrates है, जो आपका starch है, उसको sugar में ब्रेकडाउन करता है, वो तो हम फिर्स्ट वीडियो में discuss कर चुके हैं, यहाँ पर आज की वीडियो में हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं, कि आपके जो teeth है, उनका क्या function है, और जो आपके teeth है, उन सब का अलग अलग function है, और उसी के according जो है, उनकी name है, तो आज हम यहाँ पर teeth के बारे में बात करेंगे, and then second हम यहाँ पर जो आपकी tongue है, tongue जो हम किस के लिए use करते हैं, taste के लिए, तो आज हम teeth and tongue के बारे में हाँ पर बात करेंगे, तो सबसे पहले हम बात करेंगे teeth, right, so the topic is teeth, so our teeth vary in appearance and perform different functions, as you know teeth is a plural form, singular form of teeth is tooth, right, singular form is singularly what we say, that is tooth, right, so our teeth vary in appearance and perform different functions, देखिए, जो हमारी teeth है, आपने देखा भी होगा, जो आपके आगे वाले दाहत होती है, उनकी shape कुछ और होती है, जो उसके बाद में जो आते हैं, उनकी shape अलग होती है, जो आपके पीछे के दाहत होती है, उनकी shape अलग होती है, और सबका अप देखते हैं कि कैसे सबका अलगला function है, right, तो appearance अलग है, सबका function अलग है, and accordingly they are given different names, और उसी के according, जो है, इनके different names है according to their functions, right, तो देखिए, जो आपके teeth है, इनको जो है, हमने 4 category में जो है, डिवाइड किया हुआ है, अच्छा, number of teeth कितने होते हैं आपके, देखिए, अपर ज mature person में जो है, आपके upper part में 16, and जो आपका lower part है, उसमें आपके 16 होते हैं, right, तो वो हम अभी diagram में भी देखेंगे, किस तरीके से पूरा आपका होता है, right, तो जो teeth हैं, वो हाँ, जो है, four category में हमने divide किये हुए है, पहले जो category है, that is the incisor, incisor देखिए, front में जो हाँ, ये जो teeth है, four upper and four lower, ठीक है, front वाले जो है, these are called incisor, और देखिए, आपने देखा भी वहाँ, आप जो है, जैसे apple आप खा रहे हैं, तो आपको अगर उसमें से एक bite ले नहीं हो, तो आप किसका use करते हैं, ये जो आपके front के दात हैं, उनका use करते हैं, right, तो ये incisor जो है, these are used for cutting and biting teeth, इनको हम बोलते हैं, cutting and biting teeth, right, अब just आपके ये जो four teeth हैं, उनके just बाद में, जो है, आप कहाते हैं, canine, canine, ये वाले जो teeth है, right, ये जो है, ठीक है, दो आपके अपर साइड में होंगे, दो ही आपके lower साइड में, इनके total four होते हैं, right, इनको हम बोलते हैं, piercing and tearing teeth, मतलब क कैसी चीज मतलब की किसी चीज को है फार्डने के लिए तो उसके लिए जो है ये वाले आपके जी आपके ये बहुत जादा SHARP होते हैं आपने देखा ये वाले जाटा टीट है ऐने के स्बसे जादा SHARP होते हैं और दीकिडिये इसकी नेमिंग कम यह किस बेषिस पर देखो आपने क्यों होगा यह वाले अधाने यह आपके जो आपके डो oh's होते हैं उनमें भी होते हैं और तोख मांत से तो इनको बोलते हैं कैनाई उसके बाद जो आपके ये टित आते हैं ठीक है ये वाले जो दात हैं हम किसलिए यूस करते हैं जब हम कुछ चीज खा रहे होते हैं चबाने के लिए ना जो हम उसको small pieces में जो है उसको तोडते है small pieces में वो हम इन्हीं पीछे वाले जो टीथ है उनकी help से करते हैं तो यह वाले teeth हम किसलिए use कर रहे हैं चुइंग के लिए है चबाने के लिए ठीक है तो प्री मॉलर टीथ है यहां पर आपको अब यह डायग्राम हो रहा है diagram में आप देख भी सकते हैं अगर आपको यहां पर दिखाये ना ही और यह लास्ट में औरetin प्री मॉलर टीथ ठीक है तो वो डाइग्राम में भी आप देख सकते हैं डाइग्राम में आपको और ज्यादा क्लियारिटी हो जाएगी कि किस तरीके से आपके यह आपके टित हैं और क्यान के फंक्शन्स हैं ठीक है तो डाइट द आतीज अब बात करते हैं देखिये यह तो वह कि आपके टित हैं उनके पेसिपह की पहिंद पर यह जोह жंहाद पर उनको replace कौन से करते हैं उनको बोलते हैं पक्के दाद आना permanent it वो जो है आपके throw out life जो है आपके साथ रहते हैं तो that are called a permanent it तो पहले जो आपके मतलब की जब बच्पन में आते हैं आपके एक साल से मतलब की during infancy है जब आप बहुत चोटे होते हैं उस time पर यह milk teeth आपके निकलने शुरू होते हैं और यह तो आपका खुद का experience है तो उसमें पताने की जरूत है ही नहीं तो पूरी लाइफ आपके साथ रहते हैं या फिर जब आप जो है old age में आपके तूटने लगते हैं या फिर अगर जो है कोई dental diseases है उसकी वजह से भी जो है वो आपके age से पहले ही जो आपके टूड़ जाते हैं that is very necessary कि आप अपने जो teeth हैं उनका ध्यान रखें ना उनकी cleaning का ध्यान रखें उस without teeth देखिए आप खाना जो है अच्छे से जो है उसको चबा नहीं सकते हैं और कोई चीज आप मतलब कि वह पर आपको खाने में बहुत जादा उसमें problems आती हैं तो we should take care of our teeth right now यहां पर हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं tooth diseases या tooth decay के बारे में कि जब आपके दात जो है वो खराब हो जाते हैं तो वो आपके क्यों होता है तो many harmful bacteria begin to live and grow in the mouth if we don't clean our teeth and mouth after eating अगर देखिए हम खाना खाने के बाद अगर हम अपने teeth और mouth जो है वो अच्छे से साफ नहीं करते हैं तो क्या है बहुत सारे harmful bacteria जो है हमारे mouth में जो है वो आपे grow करने लगते हैं और फिर यह bacteria क्या करते हैं they form acid यह यहां पर acid form करते हैं और उस acid की वज़े से जो है आपके जो दात हैं टित हैं वो आपके खराब होने लगते हैं और इसको हम बहुत है tooth decay राइट so these bacteria breakdown sugar आप देखिए जो आप खाना खा रहे हैं उसमें जो आपके carbohydrates हैं जो आपकी sugar है उसको यह क्या करते हैं breakdown sugar present from the leftover food आपके दातों की बीच में बचा हुआ खाना जो लगा रहता है ना वहां से यह bacteria क्या है उसको वहां उसमें प्रेजेंट जो आपकी sugar है उसको यह breakdown करते हैं and then वहां से release करते हैं acids and these acids gradually damage the teeth जो के हमारे दिर दिर क्या है अपने हमारे दातों खराब कर देते हैं and this is called tooth decay right और मतलब की आपको पता भी लगेगा और धीर धीर जो है आपके दात जो है आपके पूरी तरह से damage हो जाएंगे right तो खाना खाने के बाद अच्छे से जो है आपको ब्रश वगरा करना चाहिए clean करना चाहिए next time हमारे हाँ पर tongue right तो tongue is a flashy muscular organ that attached at the back to the floor of the buccal cavity and free at the front right तो tongue आपका एक muscular organ है जिसका जो back है है ना जो back side है वो आपकी attached होती है buccal cavity से उसके floor से है ना जो पीछे का जो आपका part back side है आपकी tongue की वो आपकी attached होती है है ना पीछे और जो आपका front side है है ना यह आपका free है आप इसको किसी भी direction में जो है आप move कर सकते हैं राइट अब टंग का function क्या है so beside talking देखी बोलने के लिए तो हम इस्तमाल करते ही है आप के आप जो अगर कुछ भी आप wording जो आप बोल रहे है with the help of tongue tongue का moment हो रहे है that's why you are able to speak अना so besides taking because यहाँ पर हम जो है यहाँ पर हम बात कर रहे है कि it mixes saliva saliva जैसे हमने बात की थी कि आपका mouth है mouth में जो है एक saliva यह water type of fluid है वह release होता है ठीक है जिसको हम बोलते है saliva that saliva mix it mix saliva with the food तो यह क्या करता है जब हम खाना जो है जब उसको दातों से जब उसको चबा रहे होते हैं तो यह यह टंग क्या करती है saliva को जो है खाने के साथ जो है mix करने में help करती है right mix with the food and help in shallowing food और food को shallow करने में जो है मतलब की निगलने में help करती है right ठीक है यह आपका एक function हुआ second taste के लिए we also taste food with our tongue because it has the taste buds that detect different tastes different type of taste की भही कोई चीज आपकी मिठी है खटी है या कडवी है या salty है तो यह different taste जो हमें कहां से पता लगता है tongue से तो second जो function है that is the taste की taste का पता लगता है और इसमें different reasons है आपके जैसे कि आपको जो सबसे front वाला part है वो आपके sweet के लिए है कि कोई चीज मिठी है वो आपको यहां से अगर आप यहां पर रखेंगे तो यहां पर पता लगए कि कोई चीज मिठी है या आपका कोई चीज जो है घटी है वह आपको जो आपका खटा जो टेस्ट है जो आपका सावर टेस्ट वह आपको यहां से आएगा तो आपको यहां से पता लगता है और जो आपका यह सबसे बैक साइड में that is for the bitter taste कडवा जो है कोई चीज कडवी है देखिए आपने चीज notice भी की होगी कि जब आप कोई चीज मतलब कोई कडवी चीज आप खाते हैं तो आपको आप जैसे ही उसको टंग रखतें तब आपको पता जहीं लगहां कि उसका तेस्ट मदले हो मिक्bon. तो आपका पिछे वाला जो सीब्सक्रा को मिक्शर तो नियुक्त. आपके पर्टिकूलर होने पार्ट में यह आपका एक नीफ पर्टिकूलर कोया पार्ट में पका है। that is for the combination of the taste जितने भी टेस्ट है सब का वहाँ पर मतलब सब की सब का जो है combination right so that is about the different regions of tongue for different tastes right तो ये था आपका tongue के बारे में right students तो I hope कि आपको मेरा video lecture पसंद आया होगा समझ आया होगा कोई भी doubt, कोई भी query, कोई भी question है तो आप मेरे को comment box में पूछ सकते हैं thank you so much guys